अगर आप एक सचे नाइक हो तो हम बहुत मेहनत करके वीडियो बनातेए और हम कहाँ कहाँ से हमारी समास के इतिहास की बातों को हम आप तक पहुचाते हैं तो प्लीज वीडियो को लाष्त-ट जरू देखना अभी तक आप ने अमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अपना पालन पोशन करते थे और वे प्रकरतिक की फूजा करते थे जिसे आग, जड़, धर्तिको वे अपना अराध्य देव मानते थे नाइक जाती के सबी लोग एक परिवार के आधार पर छोटे-छोटे कबीलों में रहा करते थे निरंतर समय बीतने के बाद धीरे धीरे जंगलों में भुखमरी और सिकार की कमी के कारण नायक जाती के सबी लोग जंगलों को छोड़ कर बहार जाने लगे और अलग-अलग राज्यों में उन्होंने सरण ले लिए और कुछ समय बाद राजा महराजों की दोर की सरवात हुई समराजी के लिए जब सेना की आवशकता पड़ी तो हजारों लोगों को सेना में दाखिला मिला और सभी राजाओं ने नायक जाती के सभी लोगों को अपनी अपनी सेना में समिलित करने लगे नायक जाति के सबी लोगों को सेना नायक का पद मिलता था क्यूंकि नायक जाति के सबी लोगों में सारी खूबिया और विसेष्टा थी जो एक सेना नायक में होनी चाहिए जेसे शक्तिसाली, प्राक्रमी, महान योद्धा, बहादूर, नीडर और एक समझदार वक्ती ये सारी खूबिया नायक जाती के लोगों में पाई जाती थी। इसी कारण नायक जाती के सभी लोगों को सेना नायक की उपादी दी जाती थी। नायक समाज के लोगों ने अंग्रेजों से लेक के अनिय सासकों से कहीं यूद किये। नायक जाती के लोगों में इतिहास की लड़ाई में एहम भूमि का निपाई। नायक समाज के इतिहास से इतिहासों की हजारों किताबों में नायक समाज के इतिहास मिलता है और उसी इतिहास को हम आप तक पहुँचाएंगे ये नायक समाज एकता का वादा है अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए क्योंकि आपके एक लाइक से ही हमें हिम्मत मिलती है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि हमारे समाज के और भी वीडियो हम आप तक पहुंचा सके जे भील, जे नाइक समाज